हेलो गाइस, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल की एक और नई वीडियो में। तो आज की वीडियो में review करने वाला हूँ snow Woolf के वेफिंग्स या फिर मैफिंग्स vape का। यहाँ पर आप स्पेलिंग देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इसका बॉक्स ओवरव्यू, उसी के साथ में इसके बॉक्स कंटेंट, और फिर लास्ट में मैं आप लोगों को दिखा दूंगा इसका VAPOUR production के साथ में इसके कुछ प्रोज एंड कुछ कॉन्स। तो अगर आप बात करी जाए बॉक्स ओवरव्यू की, तो यहाँ पर हमें सामने की तरफ देखने के लिए मिल जाती है snow Woolf की ब्रांडिंग। उसी के साथ में हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है हमारा मॉडल नेम जो कि है mfeng tank kit. और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाती है आपके मेन जो कि हमारा mod है उसकी एक पिक्चर, और यहाँ पर लिखा हुआ है लिमिटेड एडिशन। साइड्स में देखा जाए तो यहाँ पर आपको एक स्क्रैच कोड मिल जाता है जिससे आप वेरीफाई कर सकते हैं कि आपका ये जो कि डिवाइस है ये ओरिजिनल है या फिर फेक है। उसी के साथ में यहाँ पर लिखा हुआ है मेड इन चाइना। पीछे भी काफ़ी सारी स्पेसिफिकेशंस लिखी हुई हैं, अगर आप इन्हें पढ़ना चाहते हैं वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आपको दिखा रखा है ten to two hundred watts का इसका आउटपुट है, उसी के साथ में six point four to eight point four volts का, और उसी के साथ में यहाँ पर ओम्स और काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। अगर आप इन्हें पढ़ना चाहते हैं वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। तो चलिए मैं आपको इसे अनबॉक्स करके दिखा देता हूँ कि इसके अंदर हमें क्या क्या चीज़ें देखने के लिए मिल जाती हैं। तो सबसे पहले हमें देखने के लिए मिल जाता है हमारा मेन mod, जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है। इसका वेट भी काफ़ी अच्छा है और पीछे की तरफ में आपको यहाँ पर एक वुल्फ मिल जाता है जो कि शायद इसके ऊपर चिपका हुआ है और ईजिली हटने वाला नहीं है। यहाँ ऊपर की तरफ आपको मिल जाता है फाइव टेन कनेक्टर जो कि स्प्रिंग लोडेड नहीं है। यहाँ पर ये आपको एक स्क्रू टाइप से मिल जाता है जिसको आप अनस्क्रू करके यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसके ऊपर अलग टाइप का कोई भी एटमाइज़र लगाना चाहें तो यहाँ पर आप उसको अनस्क्रू करके अप या डाउन कर सकते हैं उसकी पिन को, उसको कनेक्शन करने के लिए। और साथ में यहाँ पर आपको मिल जाते हैं इसके बटन्स, जो कि यहाँ पर फायर बटन है दोनों के दोनों ही। यहाँ पर आपको वोल्टेज अप डाउन का बटन मिल जाता है। तो चलिए इसे साइड में रखते हैं और देखते हैं हमें इसके साथ में क्या क्या चीज़ें और मिल जाती हैं। तो इसके बाद में हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं कुछ पेपर वर्क्स, और उसी के साथ में यहाँ पर हमें एक गाइड भी मिल जाती है। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा एक बार आप इसे ज़रूर से पढ़ लें। तो चलिए सबसे पहले इन चीज़ों को रखते हैं अब अलग और देखते हैं हमारे को बॉक्स के अंदर और क्या क्या चीज़ें देखने के लिए मिल जाती हैं। तो उसके बाद हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है हमारा मेन टैंक। ये मैंने पहले से फिल कर रखा था, इसकी वजह से थोड़ा सा लीक कर रहा है, मैंने गलती से ओपन कर दिया था। यहाँ नीचे की तरफ आपको थ्री वे एयर फ्लो देखने के लिए मिल जाता है। अंदर आपको यहाँ पर वो वाली कॉइल लगी हुई है जो कि इसके साथ में पहले से ही आई थी। दूसरा ये टॉप फिल है, आप इसके ऊपर वाले कैप को रिमूव करके यहाँ से इसे फिलअप कर सकते हैं। इसके ऊपर जो एक रबर लग रही है इसके अंदर आपको एक एयर टाइट सील मिल जाती है। अगर आप इसे फिल करके रोटेट भी कर देंगे तो भी इसके अंदर से फ्लेवर गिरने वाला नहीं है। और ये इसका आपको फाइव टेन कनेक्शन मिल जाता है। तो चलिए इसे साइड में रखते हैं और देखते हैं हमें बॉक्स के अंदर और क्या क्या चीज़ें देखने के लिए मिल जाती हैं। यहाँ पर बॉक्स में हमें देखने के लिए मिल जाती है एक और कॉइल, स्पेयर कॉइल यहाँ पर हमें मिल जाती है जो कि है जीरो पॉइंट सिक्सटीन ओम्स की और जो कि वर्क करेगी hundred watt to two hundred and thirty watts तक। इसी के साथ में यहाँ पर हमें मिल जाती है एक ओ-रिंग और उसी के साथ में एक एक्स्ट्रा बबल ग्लास पीस। और उसी के साथ में लास्ट में हमें देखने के लिए मिल जाता है एक छोटा सा बॉक्स जिसके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाएगी आपकी चार्जिंग केबल। और अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करी जाए तो इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है।
तो चलिए इन सबको रखते हैं साइड में और अपने उठा लेते हैं मेन mod को। यहाँ पर मैं लगा लेता हूँ बैटरी। तो फिर से गाइस बैटरी केवल ए डब्ल्यू टी की यूज़ करें, जो कि हाई ड्रेन वाली बैटरीज हैं। और मैंने एक पहले वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने बता दिया था कि ए डब्ल्यू टी की बैटरीज को आप ओरिजिनल किस तरह से पता कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ये इस टाइप के बॉक्सेस के अंदर मिलती हैं, तो आपको सेपरेट बॉक्स भी लेने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही अच्छी बैटरी है मेरे हिसाब से। अगर आप कोई भी बैटरी अगर ट्राई करना चाह रहे हैं तो ए डब्ल्यू टी की बैटरीज लें। तो इंडिकेशन बहुत ही अच्छा दिखा रखा है प्लस माइनस का, तो डायरेक्टली हम इसे लगा लेते हैं और उसके बाद इसके कैप को हमें लगा लेना है वापस से। इसके अंदर आपको बहुत ही अच्छी मैग्नेट मिल जाती है जो कि एकदम से इसको स्टिक कर लेगी। यहाँ पर ही आपको देखने के लिए मिल जाता है इसका इंटरफेस। तो चलिए सबसे पहले मैं लगाता हूँ इसके एटमाइज़र को। तो ये है इसका इंटरफेस। यहाँ पर आप अगर इन दोनों बटन को दबाए रखें तो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे कुछ मोड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं ओनली फॉर टेम्परेचर मोड। अभी हमें इसे अगर टेम्परेचर मोड पे लेके जाएंगे तब चेंज होगा। तीन बार आप इसे दबाएंगे तो यहाँ पर आप सेटिंग्स के अंदर आ जाएंगे। यहाँ पर मोड है, सिलेक्ट करने के लिए आपको ये बटन दबाना है, power, T C R, nickel, T I और एस एस, स्टेनलेस स्टील। तो हम मैं अभी इसको यहाँ पर रखूँगा। तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं देखने के लिए। सेल्सियस पर रखना है, फ़ारेनहाइट्स पर रखना है, आप कुछ भी चीज़ इसके ऊपर रख सकते हैं। तीन बार दबाइए, आप सेटिंग्स के अंदर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको स्क्रीन टाइप भी दो टाइप की मिल जाएंगी। अगर आप यहाँ पे जाएँ तो आपको इस टाइप की दो इसके अंदर स्क्रीन्स देखने के लिए मिल जाती हैं। और उसी के साथ में यहाँ पर आप इसकी ब्राइटनेस को भी सेट कर सकते हैं, जो कि अभी हंड्रेड परसेंट है। वैसे टेन परसेंट के बाद भी इसकी जो ब्राइटनेस है वो इतनी ज़्यादा रहती है कि आप इसको नॉर्मल लाइटिंग में भी अच्छे से देख सकें। इसकी ब्राइटनेस मुझे और डिवाइसेस से ज़्यादा लगी। और उसी के साथ में यहाँ पर कुछ की फीचर्स भी हैं शायद। उसी के साथ में अगर इसके आपको वोल्टेज को बढ़ाना है तो यहाँ पर प्लस माइनस बटन को आप यूज़ करके इसे बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पर एक लॉकिंग फीचर है, आपको माइनस बटन और फायर बटन को एक साथ दबाए रखना है। उसके बाद यहाँ पे लॉक लग जाएगा। आप आप इसके टेम्परेचर का तो चेंज नहीं कर सकते, बट आप इसे फायर कर सकते हैं। फायर ये दोनों ही बटन से करता है, ऊपर और नीचे से। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इसका मेन review और इसके साथ में इसका VAPOUR production और इसके कुछ प्रोज एंड कुछ कॉन्स। और गाइस आज जो मैं इस डिवाइस के साथ में फ्लेवर यूज़ करने वाला हूँ यह है एटॉमिक पंक लाइन की तरफ से लेमन टार्ट फ्लेवर, जो कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर है। अगर आप इसे लेना चाहते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। बिल्कुल से इस फ्लेवर को ट्राई करें, जो कि लेमन टार्ट का आपको फ्लेवर मिल जाता है डिनर लेडी का, जस्ट बिल्कुल वैसा ही फ्लेवर है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर है। One of the best flavours में मुझे एक ये फ्लेवर लगता है। तो चलिए मैं आपको फाइनली दिखा देता हूँ इसका VAPOUR production, उसी के साथ में इसके कुछ प्रोज एंड कुछ कॉन्स। तो जैसा कि आप लोगों ने देखा ये थी इस डिवाइस की अनबॉक्सिंग के साथ में इसका review. तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इसका VAPOUR production. तो यहाँ पर मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ fifty five point five volts पर और यहाँ पर जो कॉइल है वो यहाँ पर रीड हो रही है zero point twenty two ohms पे। जो फ्लेवर मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ यह है एटॉमिक पंक लाइन का लेमन टार्ट। ये जो कि फ्लेवर अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगी, वहाँ से जाकर के आप इस फ्लेवर को ले सकते हैं। अगर आप इस फ्लेवर की फ्लेवर प्रोफाइल की बात करी जाए तो जैसा कि लेमन टार्ट फ्लेवर है आपका डिनर लेडी का डिक्टो वैसा फ्लेवर है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर है। लेमन का इसके अंदर एसेंस है और एक पेस्ट्री बैटर के साथ में स्वीट फ्लेवर है और मतलब एक तरीके से मस्ट ट्राई वाला फ्लेवर है, बहुत अच्छा फ्लेवर है, आपको एक बार ट्राई ज़रूर से करना चाहिए। तो चलिए देखते हैं हम यहाँ पर इसका VAPOUR production कितना होने वाला है। तो जैसा कि आप लोगों ने देखा ये था इस डिवाइस का VAPOUR production fifty five point five volts पर। और आपको मैंने इसकी सेटिंग्स बताई दी हैं, इसके अंदर क्या क्या सेटिंग्स हैं, इसके लॉक को आप किस तरह से लगा सकते हैं। अब बात करते हैं इसके कुछ प्रोज एंड कॉन्स की। तो सबसे पहले इसका जो कि एयर फ्लो है बहुत ही अच्छा है। एयर फ्लो इसका बहुत थ्री वे है और बहुत ही मतलब स्मूथ एयर फ्लो है, रेस्ट्रिक्टिव एयर फ्लो नहीं है। उसी साथ में इसमें फायर बटन ऐसा नहीं है कि आपको ऊपर ही मिले, यहाँ पर आपको नीचे ऊपर दोनों की तरफ फायर बटन मिल जाता है, जिससे कि आप इसे कहीं से भी प्रेस करेंगे तो ये फायर करेगा। उसी के साथ में यहाँ पर आपको एक इंटरफेस भी बहुत ही ईजी मिल जाता है, जिसके अंदर आपको केवल चार या पांच मोड्स मिलते हैं, जैसे कि टेम्परेचर कंट्रोल और उसी के साथ में पावर मोड। इसके अंदर आपको कोई भी ऐसी चीज़ देखने के लिए नहीं मिलती जो कि काफ़ी ज़्यादा हार्ड है, इसे कोई भी बिगिनर ईजिली यूज़ कर सकता है। दूसरा इसके अंदर आपको मिल जाता है टॉप फिल और फ्लेवर प्रोडक्शन तो इसका बहुत ही अच्छा है। इसके अंदर आपको दो कॉइल मिल जाती है, अगर आपकी एक कॉइल खराब हो जाता है आपके पास में दूसरी कॉइल होगी। उसी साथ में यहाँ पर आपको मिल जाती है एक एक्स्ट्रा ग्लास पीस। और उसी साथ में अगर इसके ओवरव्यू की बात करी जाए तो यहाँ पर पीछे आपको एक वुल्फ देखने के लिए मिल जाता है जो कि इसके ऊपर लगा हुआ है, जो कि ईजिली से हटने वाला नहीं है, जिसकी वजह से इसका जो कि लुक है वो बहुत ज़्यादा इनहेंस हो जाता है। मैं कंफर्म नहीं हूँ कि आप लोगों को ऐसा वाला mod और दूसरा मिल सकता है या नहीं, या अवेलेबल होगा कि नहीं, क्योंकि इसके बॉक्स के ऊपर लिख रहा था लिमिटेड एडिशन, तो मैं कंफर्म नहीं हूँ कि आप लोगों को डिक्टो ऐसा vape मिल पाएगा या नहीं गोल्डन एंड वाइट कलर में। और कलर वेरिएंट्स के अवेलेबल हैं। और इसके और कुछ प्रोज की बात करी जाए तो हैंडी है, काफ़ी अच्छी चीज़ है, लेकिन इसका वेट थोड़ा ज़्यादा लग रहा है मुझे। बैटरी के साथ में इसके अंदर अच्छा खासा वेट है। और बैटरीज से मेरे को याद आया, बैटरीज आप यूज़ करें ए डब्ल्यू टी की, बहुत ही अच्छी बैटरी है। उसके साथ में इनके चार्जर्स भी आते हैं, इनको आप यूज़ कर सकते हैं अपने vape को चार्ज करने के लिए। डायरेक्टली इसके चार्जर से इसे यूज़ ना करें, बैटरी की कैपेसिटी गिरती है। और उसके साथ में मेरे को इसे और कोई भी कॉन्स नहीं लगते हैं, बस अगर आप इस वुल्फ को निकाल सकते तो ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि ये कभी कभी हाथ के अंदर गड़ता सा है। अगर आप इसे ज़ोर से पकड़ रहे हैं तो आपके हाथ में ये लगेगा, ये इसका ये वुल्फ है। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।